Hi guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Margin Trading Facility के बारे में। जी हाँ, जिसको हम लोग एमटीएफ कहते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि मार्जिन ट्रेडिंग जो फैसिलिटी होती है आखिर वो होती क्या है, इसके क्या प्रैक्टिकल के अंदर बेनिफिट्स है, कितने ब्रोकर्स वगैरह जो है बेसिकली इंटरेस्ट रेट वगैरह चार्ज करते हैं और ये कैसे डिफरेंट है प्लेज ट्रेडिंग से। ये सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी इस वीडियो के अंदर। सो गाइस, सबसे पहले चलिए Margin Trading Facility की हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देना चाहूंगा। देखिए, मान लीजिए फॉर एन एग्जाम्पल आप किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर बुलिश है, आपको लगता है कि वो पाँच परसेंट ऊपर जाने वाला है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे रिलायंस के शेयर को ले लेते हैं जो अभी राइट now पच्चीस सौ से छब्बीस सौ के बीच में ट्रेड कर रहा है। तो अभी हम लोग उसका प्राइस अप्रॉक्स ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ले लेते हैं। अब गाइस, आपके पास में सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार रुपये है, यानी अगर आप पच्चीस सौ रुपये की क्वांटिटी से देखोगे तो आप केवल चार शेयर खरीद पाओगे रिलायंस इंडस्ट्रीज के। लेकिन यहाँ पे स्टॉक का प्राइस आपको लग रहा है with in the few weeks यहाँ पे जो है पांच परसेंट ऊपर जाने वाला है। तो अगर आपने प्रॉफिट बना भी लिया तो उसके बाद में भी हार्डली आपको पांच सौ रुपए का प्रॉफिट बचता है सब कुछ घटा के। अब गाइस, यहाँ पे जो है ब्रोकर का रोल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्ले करता है क्योंकि वो आपको प्रोवाइड करते हैं एमटीएफ की फैसिलिटी। जी हाँ, तो गाइस यहाँ पे क्या होता है कि बेसिकली जो ब्रोकर्स होते हैं वो पचहत्तर परसेंट टू अस्सी परसेंट जो भी ट्रेड वैल्यू होती है उतना आपको एक्स्ट्रा मार्जिन यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। मैं एग्जांपल देना चाहूंगा, पहले आप केवल चार शेयर खरीद पा रहे थे रिलायंस इंडस्ट्रीज के, मान लीजिए आपको बीस शेयर खरीदने हैं तो गाइस बीस शेयर का जो ट्रेडिंग वैल्यू होगा वो होगा पचास हजार रुपए। तो गाइस यहाँ पे क्या होगा, आपको पच्चीस परसेंट अपनी जेब से लगाना है, यानी सिर्फ आपको बारह हजार पांच सौ रुपए देने हैं और बाकी जो बेसिकली आपका ब्रोकर है वो पचहत्तर परसेंट स्पॉन्सर करेगा, यानी कि पूरे सैंतीस हजार पांच सौ रुपए का आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे मार्जिन मिल जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ गाइस कि पचास हजार रुपए के स्टॉक्स भी अगर आपने खरीद लिए, यानी बीस स्टॉक्स भी आपने रिलायंस इंडस्ट्रीज के खरीद लिए, अगर कल को पांच परसेंट ऊपर भी गया तो आराम से आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज का यहाँ पे प्रॉफिट बुक हो जाता है। तो गाइस ये तो मैंने काफी आपको छोटा एग्जांपल दिया है, यहाँ पे आप चाहे तो कितना भी मार्जिन जो है आसानी से अवेल कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, इसका जो प्रैक्टिकल एग्जांपल है वो यहाँ पे मैं धन ऐप के ऊपर आपको लाइव दिखाना चाहूंगा। तो देखिए, मैं अपने यहाँ पे अकाउंट के अंदर सिंपली यहाँ पे लॉगिन कर चुका हूँ। फॉर एन एग्जाम्पल अभी मैं यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्री को बाय करना चाहता हूँ तो बाय बटन के ऊपर यहाँ पे मुझे सिंपली क्लिक करना है। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक एमटीएफ का ऑप्शन दिख जाता है, स्पेशली डेडिकेट आपको यहाँ पे एमटीएफ का सेक्शन दिया हुआ है। फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए मैं यहाँ पे ट्वेंटी शेयर्स जो है बेसिकली यहाँ पे बाई करना चाहता हूँ रिलायंस इंडस्ट्री के, लेकिन मेरे पास में इतने पैसे नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक फंडिंग एस्टिमेटर दिया हुआ है। तो जैसे इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं अभी जो ट्रेडिंग जो वैल्यू होगी वो इक्यावन हजार रुपए के समथिंग बेसिकली यहाँ पे होगी, और साथ में मुझे अपनी जेब से जो देने वो बारह हजार आठ सौ पच्चीस रुपए देने हैं और अड़तीस हजार चार सौ पचहत्तर रुपए यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट जो है यहाँ पे धन बेसिकली यहाँ पे स्पॉन्सर करने वाला है। सो गाइस ये आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा जो मार्जिन मिलता है, ये कोई भी आपका ऐसा नहीं होता कि आपका सिबिल स्कोर वगैरह चेक होता है, ये सभी इन्वेस्टर को मिलता है।
साथ में गाइस अगर आप पूछेंगे कि यहाँ पे इंटरेस्ट वगैरह कितना लगता है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अगर आपको एक्स्ट्रा मार्जिन दिया जा रहा है तो उसके पीछे यहाँ पे ब्रोकर भी अपनी अर्निंग करेंगे। तो अगर मैं इंटरेस्ट रेट पर डे की बात करूँ तो point zero four three eight percent, यानी कि अगर आप एक लाख रुपए का मार्जिन उठाते हैं तो approximately forty three rupees per day का आपका यहाँ पे इंटरेस्ट लगता है। सो गाइस आप इजीली यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ पे धन के मार्जिन कैलकुलेटर के थ्रू, और इंस्टेंटली आप केवल जो है कुछ ही अमाउंट यानी कि 25% देकर पूरे के पूरे 20 शेयर जो है रिलायंस के आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा धन ऐप को, जो आपको 4x का यहाँ पे मार्जिन देता है, वो भी 950 प्लस स्टॉक्स के ऊपर। साथ में गाइस आप यहाँ पे अनलिमिटेड टाइम के लिए अपने होल्डिंग्स को जो है होल्ड कर सकते हैं, कोई भी फिक्स नहीं है कि एक महीना मुझे होल्ड करना है, दो महीना, तीन महीना, जब तक बेसिकली आपकी स्ट्रैटेजी रहेगी उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। मोर देन 75% का मार्जिन यहाँ पे आपको मिल जाता है, 950 प्लस स्क्रिप्ट अवेलेबल है। साथ में गाइस यहाँ पे जो इंटरेस्ट फी भी मिल जाता है जब तक आपकी सिक्योरिटी यहाँ पे सेटल नहीं जाती, यानी कि टी प्लस टू डेज के लिए। साथ में गाइस यहाँ पे एमटीएफ का एक अलग से आपको सेक्शन मिल जाता है, एक कैलकुलेटर भी मिल जाता है जो मैंने आपको लाइव दिखा चुका हूँ, जहां पे आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको अपनी तरफ से कितना पैसा डालना पड़ेगा और कितना इजीली आपको यहाँ पे मार्जिन मिल जाता है। गाइस ऐसे कई सारे आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं धन ऐप के ऊपर, तो देर किस बात की, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी अपना डीमैट अकाउंट धन ऐप के साथ में ओपन करिए। अब गाइस बात करते हैं कि डिफरेंट कैसे जो कि प्लेज ट्रेडिंग होती है। तो देखिए मार्जिन जो प्लेज ट्रेडिंग होती है उसके अंदर बेसिकली आपको अपनी जो एग्जिस्टिंग स्टॉक्स होते हैं उसको यहाँ पे स्टॉक ब्रोकर को गिरवी रखना पड़ता है। फॉर एन एग्जांपल अगर मेरे एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट है तो उसके ऊपर बेसिकली मुझे प्लेज करके बेसिकली मुझे एक्स्ट्रा मार्जिन मिलता है। लेकिन जबकि एमटीएफ में हम लोगों ने देखा कि मेरा पोर्टफोलियो एकदम जीरो है और लेट सपोज अगर आप फ्रेशर इन्वेस्टर भी है तब भी यहाँ पे आपको मार्जिन मिल जाता है, यानी कि आपको अपनी एग्जिस्टिंग जो सिक्योरिटी वो प्लेज या अनप्लेज नहीं करनी पड़ती। बस यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे आप जो भी एमटीएफ के थ्रू स्टॉक्स वगैरह खरीदते हैं उसको आपको प्लेज जरूर यहाँ पे करना पड़ता है। तो गाइस अगर मैं प्रो और कॉन्स की बात करूं यहाँ पे MTF Facility के बारे में, तो देखिए प्रोस तो ये है कि ये आपकी परचेजिंग पावर को इंक्रीज कर देता है, यानी कि आपके प्रॉफिट अगर हो, हो, होता है अगर आपको तो वहां पे काफी ज्यादा आपको लिवरेज मिल जाता है। साथ में जो स्विंग ट्रेडर्स होते हैं जिसका होल्डिंग पीरियड जो है तीन महीने चार महीने के लिए होता है और उनके पास में सफिशिएंट कैश नहीं होता है, तो ये MTF Facility काफी कमाल की है। इसके अलावा आप जो कैपिटल यहाँ पे मार्केट के अंदर लगा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उसका आरओए भी आप यहाँ पे इंप्रूव कर सकते हैं। अगर मैं कॉन्स की बात करूं तो देखिए जितने अच्छे आपके प्रॉफिट्स हैं, लेकिन अगर आपको लॉस होता है तो केवल आपकी कैपिटल के ऊपर लॉस नहीं होगा, आपका जो पूरा कैपिटल है जो आपने मार्जिन से भी लिया हुआ है वो भी आपको लॉस यहाँ पे बियर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे लॉस भी आपका इंक्रीज हो सकता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको मिनिमम बैलेंस रखना पड़ेगा कि हमने देखा 25% आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा, तो वो तो आपके पास होना ही चाहिए। इसके अलावा गाइस हम लोगों ने इंटरेस्ट रेट भी देखी तो कई सारे ब्रोकर काफी ज्यादा इंटरेस्ट रेट यहाँ पे चार्ज करते हैं, तो वो चीजें भी यहाँ पे एक कॉन्स की तरह MTF Facility में गिरी जाएगी। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. और गाइस धन ऐप के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, तो एक बार अपना डीमैट अकाउंट जीरो कॉस्ट के ऊपर जीरो एमसी के ऊपर जरूर ओपन कीजिएगा। Thank you guys, thank you very much.